नमस्कार एक पता नहीं आपने सुनी है या नहीं एक पुरानी कहानी है पहले टाइम बहुत सालों पहले हिंदुस्तान में एक राजा हुआ करता था उसके खिलाफ सारे लोग खड़े हो गए थे पूरी जनता सारा का सारा ओपोजिशन उन पर आकरमन कर रहा था और वो टेफलॉन जैसे थे उन पर जितना भी आकरमन करो कुछ होता नहीं था तो थोड़ी साल बाद जो ओपोजिशन के लोग थे जो उसको रिजिस्ट कर रहे थे वो एक बाहर एक रिशी बैठा रहता था उसके पास गया उसने कहा कि बताइए हमें बात समझ नहीं आ रहे हम इस राजा पर मतलब चौबिस घंटा आकरमन करते हैं जनता इसके खिलाफ है कुछ होता ही नहीं जितना हम इस पर आकरमन करते हैं ऐसा लगता है कि हम गल्ट जगे मतलब तीर मार रहे हैं तो रिशी ने कहा वो काफी मतलब knowledgeable था तो उसने कहा देखिए अचली बात क्या है यह जो राजा है इसकी आत्मा इसके अंदर नहीं है इसकी आत्मा वहाँ पे पीछे एक छोटा सा घर है वहाँ पे एक पिंजडे में एक तोता बैठा है इसकी जो आत्मा है ना वो उस तोते के अंदर है उस तोते को जागे आप पगड़ लीजिए राजा खत्म हो जाएगा बहुत इंट्रिस्टिंग कहानी है क्योंकि नरेंद्र मोदी जी के आत्मा अधानी में है तोता कहीं बैठा है राजा कहीं बैठा है और बहुत समय के लिए सारी की सारी opposition राजे पर टैक कर रही थी मगर असलियत यह है कि राजा राजा ही नहीं है पावर किसी और के हाथ में है अधानी जी के हाथ में है जैसे ही हम अधानी जी को टच करते हैं इंटेलिजेंस एजनसीज हमें समझ आ गई है और अधानी जी बचके नहीं निकल सकते हैं क्योंकि अधानी जी को हमने ऐसे घेरा है तोते को हमने ऐसा पकड़ा है कि बचके नहीं निकल सकता है और इसलिए यह सारा का सारा हो रहा है distraction politics कि देश की निगाः opposition की निगाः पिंजने में बैठा हुआ तोते की और ना चले जाए तो हमने का भी clarity है आप देखिए पूरे opposition के खिलाव यहाँ पे Apple का notice आता है मैंने इसको थोड़ा आपके लिए बढ़ा करके दिखाया है देखिए अच्छी तर देखिए यह तोते का काम है इसमें लिखाया है Apple believes you are being targeted by state sponsored attackers who are trying to remotely compromise the iPhone associated with your Apple ID अब ये मेरे office में सब लोगों को मिला है वेनु गोपाल जी को मिला है Congress party में list बनी हुई है पवन खेड़ा, सुप्रिया, सिताराम यचूरी, अकिलेश यादव, प्रियंका चतुरवेदी, महुआ मोहित्रा, रागव चड़ा, टियेस सिंग्डेव लिस्ट है और ये सारे के सारे किसी ना किसी तरीके से इस मामले में involved है और देश के युगाओं को मैं समझाना जाता हूँ, बताना चाहता हूँ, यहाँ हो क्या रहा है आपका धियान कभी इधर ले जाते हैं, कभी उधर ले जाते हैं, कभी इधर ले जाते हैं आपके दिल के अंदर गुस्टा पैदा करते हैं और जब आपके दिल में नफरत आती है, गुस्टा आता है जो आपका भविश्य है जो इस देश की पूंजी है जो इस देश का धन है उसको उठाके ये लोग ले जाते है अधानी जी को हिंदुस्तान के पोर्ट आ धिये हिंदुस्तान के एरपोर्ट आ धिये मुंबाई एरपोर्ट चाहिए था CBI ED का प्रयोग किया मुंबाई एरपोर्ट दे दिया agriculture में कानून बना दिये एदानी जी के लिए food grains की storage उनके हाथ में infrastructure उनके हाथ में आप सडकों पे चलते हो cement उनके हाथ पे उनके हाथ में तो पूरा पूरा देश ये तीन चार लोगों को पकड़ा रहे है नुकसान किसका हो रहा है हिंदुस्तान के युवा का हो रहा है आप से ये कहते हैं कि आप जाइए पढ़ाई कीजिए आप जाइए IAS बनिए आप जाइए engineer बनिए आप में से एक परसेंट engineer बनेगा एक परसेंट doctor बनेगा 0.000.00001 परसेंट IAS बनेगा तो यह आपको जूटे भविष्य की कवाइदा करते हैं और जो आपका धन है आपके आँकों के सामने आप से छीन के ले जा रहे हैं ये हिंदुस्तान की आज सचाई है कम लोग हैं जो इसके खिलाब लड़ रहे हैं मगर हम डरने वाले नहीं हैं हम लड़ने वाले लोग है हम पीछे नहीं हर टेंगे जितनी टैपिंग करनी है कर लो कोई फर्त नहीं पड़ता मुझे तो कोई फर्त नहीं पड़ता अगर आपको मेरा फोन चाहिए मैं दे देता हूँ आपको उठाके ले लो अब आपके कोई सवाल नहों तो पूछे English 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 अच्छा नहीं Hindi में थोड़ा एक लाइन और Hindustan की जो का जो भविश्य है उसके लिए सबसे जरूरी चीज नियाए है अगर इस देश में इस देश की जनता को इस देश की युवाओं को नियाए ना मिले तो ये देश आगे नहीं बढ़ सकता है और मैंने बहुत बार बोला है और मैं बोलता रहूँगा और हम ये काम करके दिखा देंगे कि कास सेंसिस के बिना इस देश के युवाओं को नियाए नहीं मिल सकता और ये पूरा का पूरा डिस्रेक्शन जो हो रहा है जब अधानी जी पैसा चोरी करते हैं किस से चोरी करते हैं देश की आम युवाओं से चोरी करते हैं पिछ़ों से चोरी करते हैं दलितों से पो चोरी करते हैं आदिवासियों से चोरी करते हैं जब अधानी जी कोईले में उस्ट्रेलिया में जब नाव चलती है, यहां आती है, जब वो ओवर इंवाइंसिंग करते हैं, तो अधानी जी किसकी जेब से चोरी कर रहे हैं पैसा, जो आप बिजली खरीदते हो, उसमें अधानी टैक्स है, ट्रेन में आप जाते हैं, उसमें अधानी टैक्स है, फ्रेट की जेब से, आदिवासियों की जेब से, गरीब लोगों की जेब से, छोटे वियापारियों की जेब से, और पूरा का पूरा ट्रांसफर इनकी जेब में हो रहा है। In English, in English brother. See, there's a beautiful story, old Indian story, there was a king, very nasty king, and he was attacking everybody, stealing from everybody, everybody was disturbed, and his opposition would keep trying to fight him, nothing would happen to the man, keep attacking, keep attacking, keep attacking, they were very confused, why is nothing happening to this man, what is going on, and this went on for a couple of years, and then after some time, there was this wise man who used to do dhyana outside, and so they went to him and they said, what is going on, we keep attacking this man, every day we attack this man, nothing happened to him, happens to this man, and the gentleman said, look, the reason is, that this man's soul is actually somewhere else, the frame, the image is of the king, but the soul is somewhere else, so they asked him, where is the soul, and he said, the soul is there, in a village in the corner, if you go, there's a little cage, and inside that cage, there is a parrot, and if you go, and you kill that parrot, the king will fall, right, and that is exactly what is going on here, Mr. Narendra Modi's soul, is Mr. Adani, right, and no matter how much we attack Mr. Narendra Modi, it doesn't have an effect, because the soul is somewhere else, and now we have understood this, we have understood that the soul is there in the parrot, and now we are attacking the soul, and that is why all this is going on, that is why Apple is sending messages, your phone is being targeted by state-sponsored attackers, right, I used to think that, you know, there's a ranking, people say, press people say, number one, number two, number one, Mr. Modi, number two, Mr. Amit Shah, and actually, the ranking is slightly different, it's number one, it's number one, Mr. Adani, number two, Mr. Modi, number three, Mr. Amit Shah, the country will soon realize, that the Prime Minister is employed, by Mr. Adani, and works for Mr. Adani, right, the examples of this are clear, Bombay airport, airport that is owned by somebody else, state-sponsored agencies, attack the owner, he surrenders the airport to Mr. Adani, Mr. Adani is over-invoicing coal, from Australia, it leaves Australia, it arrives in India, the prices doubled, no inquiry, nothing, no ED, no CBI, nothing, who's paying for it, when we are using electricity, poor people of this country using electricity, we are giving Adani tax, we are going in the railways, we are giving Adani tax, So it's very clear what is going on, right, the wealth of the Indian people, is being stolen from them, they are being divided, they are being made to hate each other, and while they are angry, they are disturbed, they are upset, Mr. Adani is basically taking over everything in this country, He owns most of the channels that are, you know, whose cameras are these, most of these cameras, I don't know which ones, but half of them, at least, are owned by Mr. Adani, so hello, Hello Mr. Adani, I know you don't like this, I know you don't like this type of activity, but I must tell you, that you are creating a huge amount of anger against yourself in this country, the common masses of this country are getting to understand what is going on, And it's my duty as a politician, as an opposition politician, to tell the truth about what is happening in India, so if you have any questions. Yeah, Anand, Sir, after tech access, we have seen this on the phones of several of the Congress leaders and opposition leaders, so what's your next step, whether will you go to take legal recourse or something like this? No, the, look, the last inquiry, the last Pegasus inquiry, where, I mean, my name was also there, that sort of disappeared, right? So that tells you, that tells you the situation in the country. Our job as opposition is to make people understand what is going on, and I'm very happy that more and more people are understanding what is going on, it's very clear. And this is clearly a sign of panic, right? This is clearly, I mean, this is not just one person, this is the whole opposition. So this is obviously, this is not done by somebody who is not scared or this is not done by somebody who is honest or who believes in themselves. This is the work of criminals, of thieves. Only thieves and criminals would want to do this. Yes, sir. Yes, sir. Rahul Ji, now you have a big conversation. You have said that the country is running a government. Your statement is running a lot of your love of love. So in the country, you can do a voting, you can change these governments. So you can change the government. How do you change the government? अधार कैसे बदलेंगे? ये बड़ा इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम है. आइडियाज है मेरे पास. नहीं तुकुछ अगर शेयर कर पाएं कि ये कैसे शेयर नहीं करते हैं. टाइम आएगा तो टाइम आएगा तो देखाएंगे अधानी शरकार कैसे बदली जाती है. बट आपने बहुत देखिए, आपने बहुत गहरी बात बोली है. अधानी जी ये मत सोचिए कि अधानी जी सरकार बदलने से हड़ जाएंगे. नहीं. मगर जिस तरीके का monopolization हिंदुस्तान में हो रहा है. और अधानी जी उसके symbol हैं. सबसे बड़े symbol हैं बिलकुल blatant symbol हैं. उससे देश को जबरदस नुक्सान हो रहा है. उससे हमारी democracy तूट रही है. हमारे लोगों का पैसा चोरी हो रहा है. हमारे institutions कलाप्स कर रहे हैं. बीजेपी की सरकार और बीजेपी का जो फिनांशल सिस्टम है वो डिरेक्टी लिंक्त हैं के साथ. बट चुनाव जीतने से, प्रोब्लम रिजॉल्व नहीं होगा. प्रोब्लम रिजॉल्व करने के लिए और दवाई देनी पड़ेगी. मिस्तर गंढ़ी जीतने साथ, मिस्तर गuंड़ी जीतने से, इस रहें जीतने से, इस कर रहें किताल अप्रोब्लम रिच्व नेख टी। एंट्र आवगी जीतने से, G buddy. I am defending the what I consider to be the idea of India okay I believe a free press I believe independent institutions I believe fair business practices these are all the idea of India and I am defending that idea and I am defending that idea how? with the truth right I have a habit of telling the truth I like speaking the truth it gives me happiness and joy right and that is what I am doing this is a this is not just a political fight this is not just a fight about as I said about going and winning an election this is a much deeper fight one step is winning an election and I am confident that you will see in the next 8 elections the results right but it is a deeper problem we were enslaved please remember all the young people in this country please remember we were enslaved by a monopoly we became slaves of a monopoly it was called the East India Company it was a foreign monopoly it had partners in India and we are being enslaved by a monopoly again so we are fighting actually for the independence of this country many people are not realizing this right now you will come to realize it but what is going on is a continuation of the freedom struggle the fight against monopoly capital the fight against monopoly capital which made our country into a slave country yes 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 oh अडानी या मोनोपोलिज्म ओफ अडानी वो भी एक बहुत बड़ी लड़ाई है जो आपको आगे दरनी है हाँ सही बात है बट देखे जो जिस लेवल का मोनोपोलाईजेशन हो रहा है ठीक है उससे सारे लोगों पर असर पढ़ रहा है आप जिजग जिजग के question पूछ रहे हो जेनरली आप ने बट जेनरली जो आप थोड़ा गभरा के questions पूछते हो उसी मोनोपोली का असर है ठीक है कोई गास सिलिंडर हजार रुपए का दे रहा है उसका linkage है कोई ले से उसका भी कारण मोनोपोली अदानी एरपोर्ट में अधानी माल अंदर आता हिंदुस्तान में अधानी तो मनोपली का एफेक्ट सिर्फ पुलिटिकल लोगों को नहीं हो रहा है हिंदुस्तान दो दो भागों में बट रहा है एक प्रो मनोपली एक अंटी मनोपली जो अदानीक जी के खिलाफ बिजनस वाले लोग है वो भी इस बात को समझ रहे है they are anti-monopoly तो देश दो parts में divide हो रहा है pro-monopoly pro-दानी control and anti-monopoly pro-people control ठीक है? उसमें generally जो opposition की position है broad जो position है वो anti-monopoly control है राहुल जी नमश्कार आवाँ तो है दूसरों की आवाँ है it is not that दूसरों की आवाज नहीं है आप लोग थोड़ा जादा मेरे उपर फोकस कर जाते हो राहुल जी नमश्कार राहुल जी नमश्कार नहीं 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 मैं अकेला नहीं हूँ ये एक concept है एक idea है हिंदुस्तान का एक idea है मैं अकेला नहीं हूँ करोणों लोग खड़े मेरे साथ वो अलग बात है कि उनके हातों में लाकों करोड रुपे नहीं है मगों सब खड़े हुए सब को दिख रहा है सब को दिख रहा है देश में क्या हो रहा है अधानी जी as number one सब को दिख रहा है अधा उसमें अधानी निश्पक्ष ने आया का आप झिकर किया है कल एक फैसला है सुप्रीम कोड का क्या आपका यह जो बयान है इस से जुड़ा हुआ है यह कैसे निया दो भागेदारी क्या निया पालिका में भी क्या आप उसका जिकर करेंगा अरक्षन का यह को लेकर भी लडाई चेल देए ... एक सिंबल है ... अधानी जी एक सिंबल है जैसे मैंने जैसे आपने कहा ... मेरा पर्सनली अधानी जी के खिलाब कुछ नहीं है ठीक है ... मैं स्ट्रक्चर को देख रहा हूं ... और मुझे इस्ट्रक्चर में प्रॉब्लम दीख रही है ... अगर अदानी जी का कोई और नाम होता तो मैं उसके बारे में बोलता तो अदानी जी has become a symbol of monopolization of India and monopolization अब सब जगे पहुँच गया है देखिए पहले monopolization business में था अब monopolization railways में आ गया transport में आ गया ports में आ गया airports में आ गया यहां आ गया ED CBI में गुच गया अदानी इस controlling ED and CBI brothers right Bombay airport he got Bombay airport by controlling CBI and ED so he's controlling the country so that is my problem number one main बात क्या है कि number one अदानी monopoly number two monopoly जो देश के पिछडे लोग हैं दलित लोग हैं आदिवासी लोग हैं उनका सरकार को चलाने में करो ली नहीं है मैंने उस दिन आप से पूछ दिया शायद पूछना नहीं था बट इसमें इस कमरे में कितने पिछले लोग बैठे हैं नहीं अब आप बैठ गए आये हो पता हैं इस्पेशल इंवाइट बट एक ठीक है आप एक हो ना ठीक है आपकी आवादी कितनी हैं इंडुस्तान में कितनी होगी अब आप देखिए आप है आप है रिपॉर्टर अब आप मुझे बता इए इंडिया के योटोप अप्टोप मीडिया कंपनी इस हैं जो आपको कंट्रॉल करती हैं उनमें से वबी सीए ?? कितने Dalit CEO's कितने हैं, Adivasi CEO's owners कितने हैं, zero zero this is a huge problem for the country this is another type of monopoly so these two monopolies are connected Adani's monopoly and caste census are directly connected and what I am trying to do is show the connection to the people of India कि यहाँ पे 90 लोग हिंदुस्तान को चलाते हैं, उसमें तीन पिछड़े हैं पिछड़ों की अवादी 50% बजट का कंट्रोल 5% आदिवासियों की अवादी 12% कंट्रोल 0.01% मतलब 100 रुपे में से 10 पैसे दल्यतों का कंट्रोल 1% 100 रुपे में से 1 रुपिया तो तीस नोट एक्सेप्टिबल अगर हम मतलब सूपरपार की बात कर रहे हैं देश की प्रगती की बात कर रहे हैं तो यह स्ट्रक्चर एक्सेप्टिबल ही नहीं है इसलिए मैं कास्सेंस की सवाल उठा रहा हूँ एंड कास्सेंसस इस वाट इसे एक्सरे हम यह भी नहीं कह रहे हैं कि एक्शन क्या लेना है हम यह कह रहे हैं भाईया पले एक्सरे लो पता लगाओ इस देश में अधानी कितने है पिछडे कितने है दलित कितने है आदिवासी कितने है एक बाद डेटा आ जाएगा उसके बाद हम जो हिंदुस्तान के डिवेलोपन्ट के next step है revolutionary step है उसको हम शुरू कर सकेंगे तो यह मेरा main point है यह सब सम्टम्स है यह सारे के सारे मनोपली के सिंप्टम्स हैं मतलब पूरा-पूरा एक आदमी कंट्रोल कर रहा है ठीक है आप हिंदुस्तान के युवाओं को क्या ऑप्षन देते हो option देते हो IS कितने बनेंगे 300 बनेंगे 400 बनेंगे हर साल फिर option देते हो engineer doctor lawyer कितने बनेंगे 1% बन जाएंगे तो 99% लोगों को क्या होगा अब उन 99% लोगों को रोजगार कौन देते हैं छोटे business वाले देते हैं अब कोई कोई पिश्रा लड़का कोई दलिज लड़का कहता है बहिया मैं चोटा जब बिजनेश आलू करना चाहता हूं 15 सेकंड नी चलेगा उसको business क्यों कि दे अदानी खड़ा है उसको bank loan नी मिलेगा तो ये जो सारी कि सारी unemployment है ये सारा सारा structure इस monopoly के कारण हो रहा है आप बताईए अदानी जी ने हिंदुस्तान के कितने businesses खटम कियें लाखों businesses उड़ा दी है और business उड़ाने का क्या मतलब कि हिंदुस्तान के युवां को रोजगार नी मिलेगा तो बड़ा simple combination है अदानी जी को पैसा दो हिंदुस्तान के युवां को रोजगार मत दो जो उनमें गुस्सा आएगा उसको गुस्से को और आग दो और अदानी जी को पैसा दो ये ये structure है आज की प्रेटिक्स है इसेरा में आप है इसको बात करने से चकते हैं और इसकी बचल से जो तैयार्या उतना हो की नहीं या पार्टी की रहने की देखिए एक लिवल पे होता है एक लिवल पे हमें मीडिया की जरुवत है हमें सेल फोन की जरुवत है मेरा मतलब यूट्यूब चैनल है मेरा उसको बंद कर रखा है मतलब सप्रेस कर रखा है मेरे ट्विटर को सप्रेस कर रखा है फेस्बुक को सप्रेस कर रखा है हम सब जानते हैं आपको आकड़ी चाहिए हम दे देंगे एक लेवल पर ये है पर दूसरी लेवल पर क्या होता है जब ये सारे रास्ते बंद हो जाते हैं तो फिर हमें इनोवेट करने की जरुवत होती है और फिर सचमुच की राजनेती शुरू होती है मतलब ये लोग सोचते हैं कि भईया हम टेकनोलिजी को कंट्रोल करके हिंदुस्तान के युवाओं के अंदर जो दर्द है उसको कंट्रोल कर लेंगे वो नहीं आएगा हाथ हम अड़ाप्ट कर रहे हैं भारव जोड़ो इसका एक बहुत अच्छा उदारन है उसमें कोई टेकनोलिजी की निज़रवद नहीं है आप पुरी टेकनोलिजी बंद कर दो बंद की इनोंने पूरा मतलब दम लगा दिया कोई फर्क निपड़ता तो एक्चली जिस लेवल पर हम पहुँच गए है मुझे लग रहा है बड़ी इंट्रेस्टिंग बात है मुझे लग रहा है कि पुराने उजार ज़्यादा बेनिफिशल हैं ज़्यादा एफेक्टिव हैं और हम इनको पुराने उजारों से ही मारेंगे अब देख लेना एंड में ये पुराना जार सबसे पुराना जार कौन साइस चाहिए उसी से हम इनको पगड़के कोई बाग नी सकता लास्टाइम यूनो इस इशू यूनो इस इशू आफ स्नूपिंग केम अप वस कर लास्ट ये लोड़के कि चाहिए वीडिया जावाब उजू ऊए इजए उडिया जावड़के भावे लूवड़के को यूनो इस इश को तो आप लिए्यारों जो इस अउनिया we have moved our political system has moved right it started in 2014 I would in fact say it started yeah in 2014 I would say that the concept started in Gujarat in you know 2002 and then the concept evolved and the concept spread the idea spread from Gujarat which was pure monopoly to the rest of India we have now entered a different politics where the old tools and structures don't work look this if you had given me this in you know Manmohan Singh Ji's government time or Vajpayee Ji's government time this was a explosive this was like dynamite it would blow any government to bits if you had given you know in Vajpayee's government if you had given me Raphael I would have blown the government you wouldn't have found the government right if you had even given me the fact that CBI raids the Bombay airport owners and the and the thing goes to Mr. Dhani that would have toppled the government right so the old tools just don't work anymore which means that the structure is broken which means new tools have to come and then new structure has to be built which for me is a very interesting and exciting time because no seriously because we can construct things that we could never have imagined five years ago seven years ago ten years ago the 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 o Everyday I am very very happy Optimistic no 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 I am very very happy Optimistic that our beautiful country is continuing its tradition continuing itsاؤrny and is going to open an entirely new चेप्टो